सिसकती आंखें, जुबान पर दर्द, गलियों में सन्नाटा और हड्डी में तब्दील होती वो खुद, ये उन गलियों के पते हैं जहां हर ख्वाहिशमंद रात के अंधियारे में दबे पांव शरीर की भूख मिटाने जाता है। इसी भूख से समाज के इन गुमनाम चेहरों की पेट की भूख भी मिटती है। कोलकाता का सोनागाछी इलाका, मुंबई का कमाठीपुरा, दिल्ली में जीबी रोड, नागपुर की तंग गलियां, ये वही पते हैं जो कोरोना काल से पहले गुलजार हुआ करते थे। कोरोना जब लगभग पूरी दुनिया को अपनी जद में ले चुका है और भारत में लॉकडाउन की वजह से जिंदगी अब ठहर सी गई है, तो इन गलियों में चारों तरफ अजीब सन्नाटा है। हर पदचाप शरीर में सिहरन पैदा करता है। हर कोई अपने घरों में कैद है। जहन में कई सवाल हैं। इन सवालों के समंदर में एक बड़ा सवाल ये भी है कि आखिर कैसे इन sex workers की जिंदगी कट रही है। नागपुर का ये इलाका कभी ग्राहकों से भरा रहता था, अब यहाँ अजीब सी खामोशी है। इन sex workers के खाने के लाले पड़ गए हैं। एक sex worker बताती है, हमारे पास खाने को कुछ नहीं है, हम लोग अब उन लोगों की दया पर जी रहे हैं जो ज़रूरतमंदों को खाना बांट रहे हैं। कमाठीपुरा की तंग गलियां भी अब अपनी बेबसी साफ बयां करती हैं। कोरोना ने मुंबई के कई परिवारों की खुशियां छीन ली और कई पर उसका ग्रहण साफ दिख रहा है। एशिया के सबसे बड़े रेड लाइट इलाके उत्तर कोलकाता के सोनागाछी में भी sex workers को नहीं पता कि आखिर आगे क्या होगा, वक्त किधर करवट लेगा। यहाँ एक लाख से ज्यादा sex workers के भविष्य पर अनिश्चितता के बादल मंडरा रहे हैं। सोनागाछी की तीस हजार से ज्यादा sex workers किराए के मकान में रहती हैं और उनका किराया हर महीने पाँच से छह हजार रुपए तक होता है। ऐसे में सवाल उठता है कि यदि इसी तरह का धंधा मंदा रहा तो वो किराया कहाँ से चुकाएंगी। दिल्ली के red light area G B road की sex workers इस मामले में कुछ खुश नसीब हैं। इस इलाके में सत्तर से अधिक कोठे हैं। आपदा की इस घड़ी में दिल्ली पुलिस उनके लिए किसी खुदा से कम नहीं है। यहाँ रहने वाली sex workers के लिए दिल्ली पुलिस रोजाना खाना पहुँचाती है। पास ही एक गुरुद्वारा भी है जो इनकी मदद करता है। पर सभी sex workers की जिंदगी इतनी भी खुशमय नहीं है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर कब तक इनकी जिंदगी में लॉकडाउन रहेगा? क्या वो खुशियाँ इनकी जिंदगी में फिर दस्तक देंगी?